रीजन है। इसमें मैंने आपको बताया जनसंपर्क, निवेश, व्यापार, पर्यटन, इन सभी को तरजीह दिया जा रहा है, इन सभी को तरजीह दिया जा रहा है। और मैंने चाबहार बंदरगाह और I N S T C यानी international north south transit corridor के बारे में भी मध्य एशियाई देशों की भूमिका को इंडिकेट किया। चाबहार बंदरगाह कहां पर? ईरान में। और इसी के मद्देनजर भारत के द्वारा विस्तारित पड़ोस की नीति इन मध्य एशियाई देशों के संबंध संपर्क में अपनाई जा रही है, विस्तारित पड़ोस की नीति। ठीक है, इस क्षेत्र में शांति और सुरक्षा भारत में शांति और स्थिरता के लिए महत्वपूर्ण मानी जा रही है। अब आपको दिमाग में यह आना चाहिए, सवाल ये उठना चाहिए कि सर मध्य एशियाई देश कहाँ है, भारत कहाँ है, तो वहां पर यदि शांति और स्थिरता होगी भी तो उससे हमें क्या दिक्कत, हमें क्या लाभ? न हमें दिक्कत होनी चाहिए न लाभ लाभ होना चाहिए। लेकिन समझिए इस बात को, मैंने आपको पहले ही बताया कि अफगानिस्तान का ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान से सीमा साझा होती है। तीन देशों के साथ अफगानिस्तान की सीमा साझा हो रही है जो कि मध्य एशियाई देश हैं। और अफगानिस्तान में क्या चल रहा है? तालिबानी सत्ता चल रही है। और अफगानिस्तान और भारत के बीच में कौन है? पाकिस्तान है। पाकिस्तान की क्या स्थिति है, क्या उसकी नीति है, ये हम सभी को पता है। तो ऐसे में यदि इन देशों के साथ में स्थिरता रहती है तो अफगानिस्तान में जो एक तनाव का माहौल है उसको मिटिगेट करने में, उसको कम करने में भारत इन देशों के साथ मिलकर के सहयोग कर सकता है, जिससे भारत के लिए एक पॉजिटिव रास्ता खुल सकता है। भारत में आतंकी गतिविधियों की जो संभावना है इसको भी कम किया जा सकता है, है ना। और जो भारत की अपनी, भारत का जो अपना निवेश अफगानिस्तान में है, अफगानिस्तान में बहुत बड़ी मात्रा में निवेश किया है भारत ने, ये हम सभी को पता है। भारत भारत और अफगानिस्तान संबंध के बारे में जब हम लोगों ने बातचीत की थी तो उसमें मैंने कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के बारे में हम लोगों ने चर्चा की थी। तो देख रहे हो ना किस तरीके से कोरिलेट कर रहा है अफगानिस्तान का जुड़ाव मध्य एशियाई देशों से, भारत का जुड़ाव मध्य एशियाई देशों से। अफगानिस्तान में स्थिरता के मद्देनजर भारत चाहता है कि मध्य एशियाई देशों से हमारा जो ताना बाना है, हमारा जो संपर्क है वो हम बेहतर करें। और इसी के आलोक में भारत के द्वारा सेंट्रल एशिया पॉलिसी की शुरुआत भी की गई है ना। यहाँ पर मैंने इसी चीज को इंडिकेट किया है। अफगानिस्तान में अगस्त दो हज़ार इक्कीस में सत्ता का परिवर्तन, सत्ता परिवर्तन के कारण भारत मध्य एशिया संपर्क के लिए चुनौती। जो मध्य एशियाई रीजन है वो दो इलाक दो माध्यमों से और अधिक महत्वपूर्ण है। प्राकृतिक गैस ऊर्जा का भंडार, खनिज संपदा का भंडार और भारत को इसकी जरूरत। जैसे कि तुर्कमेनिस्तान विश्व का चौथा सबसे बड़ा प्राकृतिक गैस भंडार यहाँ पर है, और जो कजाकिस्तान है यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा जो यूरेनियम उत्पादन है होता है वो कजाकिस्तान में होता है, और दूसरा सबसे बड़ा जो यूरेनियम भंडार है वो कजाकिस्तान के पास में है। तो आप खुद से समझिए कि जहां इतने अधिक अधिक खनिज संपदाएं हैं, इन आधारों पर इन आधारों पर इन आधारों पर भारत के लिए मध्य एशिया का महत्व मध्य एशिया का महत्व स्पष्ट।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ I A S Hindi.